एक पशु से हम लगभग 20 से 25 लाख रुपए हैं जो कि कमा सकते हैं। आप मानते हो सर एक पशु से हम 25 से 30 लाख तक रुपए कमा सकते हैं?
बिल्कुल भाई साहब इसने तो हमारे को दिया है लगभग अठारह बार ब्याह चुकी है।
हाँ जी। सभी पशुपालक भाइयों को आपके अपने YouTube channel SahilDairyFarm की तरफ से नमस्कार। तो दोस्तों आज हम पहुंचे हुए हैं डागला गांव में और आज हम आपको दिखाएंगे बहुत ही, मैं कहूं कि काफ़ी शानदार भैंस है और लगभग 18 बार ये ब्याह चुकी है। इसकी हम डिटेल सर से ले, लेकिन उससे पहले जो भी पशुपालक आपके अपने यूट्यूब चैनल पर पहली बार जुड़ा है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि इन फ्यूचर हम जो भी न्यू वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए चलते हैं सर के पास और जो आगे की डिटेल्स है वो सर से लेते हैं। सर नमस्कार। सर आपका शुभ नाम क्या है?
नमस्कार साहिल भाई। संदीप।
संदीप। आपका गांव कौन सा सर?
डाकला
डागला। कहाँ पर पड़ता है सर ये?
झज्जर से कोसली रोड भाई।
झज्जर से कोसली रोड पर।
हाँ जी।
अच्छा सर, ये जो आपकी घर की है ये भैंस या फिर आप खरीद के लेके आए?
घर की है साहिल भाई।
घर की है।
हाँ।
अच्छा, हम इसकी अगर एज जानना चाहें तो इसकी एज कितनी हो, होगी होगी सर?
लगभग भाई साहब ये बीस इक्कीस साल की हो।
20-21 साल की हो चुकी है।
हाँ जी।
और कितनी बार ब्याह चुकी है सर ये?
अठारहवीं बार बच्चा दिया है जी।
अच्छा, बारहवीं अठारहवीं बार इसने आपकी बार बच्चा मेल है, फीमेल काफ है।
सर फीमेल है या फिर दिया है? फीमेल काफ है भाई।
कौन से बुल के सर वो?
वो तो भाई साहब हमारे पंचायती बुल की है।
अच्छा, पंचायती बुल के जो गांव में जो छोड़ देती है उसकी है वे बेटी।
हाँ जी।
सर आपसे आपने इससे कोई नस्ल ली है?
हाँ बहुत ये कटिया ये है भाई साहब इसकी।
हाँ जी, कौन इसे पिछले लैक्टेशन की है सर?
हाँ दो साल की होगी भाई।
अच्छा, 2 साल की।
हाँ जी।
मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा जो इस भैंस से जो कि एक उम्दा नस्ल की जो कि हम एक इफर आप ये देख सकते हो, बिल्कुल जो सींग है बिल्कुल रिंग आकार के सींग और जो जेड ब्लैक, बिल्कुल हम इसे कह, कह सकते हैं कि इन फ्यूचर हम उस भैंस से और भी नस्लें ले सकते हैं। सर इस भैंस के नीचे जो मिल्क है वो कितना है?
अभी फिलहाल होगा भाई सत्रह लीटर के करीब होगा भाई।
17 लीटर के करीब अब फिलहाल में मौके पर दूध है।
हाँ जी।
और जी जब ये तीसरे चौथे लैक्टेशन में थी जब इसने दूध कितने दिया?
लगभग बीस बाईस लीटर के आसपास निकाल दिया था।
अच्छा, 20-22 के समथिंग इसने नॉर्मल डाइट में निकाल दिया था।
हाँ जी नॉर्मल डाइट।
अब इसको डाइट में क्या दे रहे हो सर आप?
यही बिनौला गेहूं का दलिया बिनौला ही खड़े।
हाँ जी। अच्छा, मतलब बिल्कुल नॉर्मल चराई पे है।
नॉर्मल नॉर्मल डाइट है बिल्कुल।
अच्छा, मतलब ऐसा कोई नहीं भाई हमने इतना दूध निकलवाना, ऐसे ऐसी कोई बात नहीं।
नहीं नहीं कुछ नहीं भाई।
सर बता रहे कि कोई भी इससे हमें ऐसा नहीं कि हमें भाई इसको जो ज़्यादा डाइट दे के जो बाहर की जो डाइट्स है उससे दे के हम इसमें जो कि दूध है वो फालतू निकल निकलवा सके। सर जो ये हिफर है ये कौन से बुल से क्रॉसिंग है?
ये भी भाई हमारे यहाँ पंचायती बुल से ही।
अच्छा, पंचायती बुल से क्रॉसिंग है।
हाँ जी।
और ये दांतों में कैसे है सर?
अभी तो भाई ये
एक भी नहीं किया, खीरी अभी से, अभी से खीरी है ये हिफर। आप देख सकते हो बिल्कुल अपनी माँ की तरह जो हाइट लेंथ है वो आप इसकी देख सकते हो। मैं आप लोगों को जो इसकी जो अडर क्वालिटी जो बनाएगी इन फ्यूचर में आप लोगों को दिखाना चाहूंगा। ये देख सकते हो थोड़ी सी जो कि कैमरे को देख को हिचक रही है। मैं आप लोगों को जो इसकी जो थनों की जो बनावट है मैं आप लोगों को जरूर दिखाना चाहूंगा।
जो कि जो
विकसित जो अडर क्वालिटी वो करेगी मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा।
थोड़ी सी कैमरे को देख के हिचक रही है, नहीं तो मैं कहूँ कि तो दोस्तों हम आप लोगों को जो इसकी जो थनों की स्पेस है वो नहीं दिखा सकते। ये भी बेचारी कैमरे को देख के जो आम किसान के जो पशु होते हैं वो ऐसे ही होते हैं कि कैमरे को देख के वो हिचक उचक कूदने लग जाते हैं। सर जो ये झोटी, ये जो भैंस है, आप इसको इन फ्यूचर कितने बार और ब्याने की कोशिश करवाओगे?
देखो भाई साहब साहिल
हाँ जी।
जितनी बार परमात्मा चाहेगा उतनी बार तो हाँ
अच्छा सर बता रहे हैं कि जितनी बार ये हिट में आएगी उतनी बार ही इसको उम्दा नस्ल की जो कि नस्लें हैं वो लेंगे।
एक से क्रॉस करवाएँ।
सर इसका जो मेल आई, जो मेल आया है वो आप, आप लोगों ने कभी तैयार किया है कटड़ा?
पिछली ब्याह का था भाई साहब वो आ, दे दिया था वो अपने पास के ही लेके गए थे आए दस महीने का सोलह हजार का दिया था।
हाँ जी। अच्छा अच्छा, दस महीने का सोलह हजार का। ये आप देख सकते हो कि हम अपने प-, पशु से कि एक, एक पशु से हम लगभग बीस से पच्चीस लाख रुपए हैं जो कि कमा सकते हैं। आप मानते हो सर एक पशु से हम पच्चीस से तीस लाख तक रुपए कमा सकते हैं?
बिल्कुल भाई साहब इसने तो हमको दिए है लगभग अठारह बार ब्याह चुकी है।
हाँ जी।
हाँ
सर बता रहे कि बिल्कुल इसे हम पच्चीस से जो कि तीस लाख से की जो इसकी हम इनकम है वो सर के जो मान सकते हैं, जो खर्चा है वो बिल्कुल ख-, खर्चा भी सर इसमें आ लिया होगा तीस लाख में।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप ये देख सकते हो अगर हमें पशु के बारे में कुछ ज्ञान है, अगर हमारे पास प्लस का जो दूध है हम उससे जो कि नस्लें तैयार करेंगे, जो जैसे कि आप देख सकते हो हिफ पर हम इससे जो कि ये गाभण हुई है और लगभग अभी से खीरी है मेरे हिसाब से दो दांत की ये जो ब्याज आएगी ना सर, दो साल की ये ना दो दांत में ब्याज आएगी।
बीस कोई अच्छा हाँ जी।
सर से मैं कहना चाहूँगा जब ये ब्याए तो मुझको एक बार बुला के जो कि इसकी वीडियो है वो कवर जरूर करवाएँ।
बिल्कुल ज़रूर भाई साहिल आपको आपको Contact करेंगे और बुलाएँगे जी आप।
हाँ जी। तो दोस्तों ये देख सकते हो हमें आप लोगों को एक से एक मैं कहूँ कि अगर हमें पशुओं के बारे में नॉलेज है तो हम अपनी जो कि एक कि कहूँ कि आर्मी की या फिर किसी प्रकार की नौकरी हम उसको पीछे छोड़ सकते हैं। एक बात हम मान सकते हैं कि जो आर्मी की नौकरी है उसमें हमें इंतज़ार नहीं करना पड़ता कि भाई महीने की ये ऐसे आएगी इनकम आएगी या फिर ऐसे नहीं, वो महीने के हिसाब से वो कि जो कि उसकी जो इनकम है वो आ जाती है। लेकिन हम पशुपालन में अगर देखा जाए कि भैंस है जो कि वो शुरू से ही एक स-, आज अगर ब्याई है तो आज से ही जो कि वो अपने जो प-, पशुपालक का वो नाम और जो कि जो कुछ बचत है वो अपने पशुपालक से देने लग जाएगी। सर आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। लेकिन हम सर से अगर आप कोई बात पूछना चाहते हैं तो सर से हम जो कि कॉन्टैक्ट नंबर है ज़रूर लेना चाहेंगे। सर आपका कॉन्टैक्ट नंबर और बताएँ।
Nine nine eight one two six six two four double one.
Nine eight one two six six two four double one, ये सर का कॉन्टैक्ट नंबर है।
हाँ जी।
सर आप इसको बेचना भी चाहेंगे कोई अगर इच्छुक बायर?
नहीं भाई साहब अगर कोई भाई कॉल करता है, जानकारी के लिए कॉल करे, ये पूछने के लिए कॉल ना करे कि ये इसको बेचते हैं या नहीं।
हाँ जी। अच्छा, जानकारी के सर बता रहे हैं कि ज़्यादा फ़ोन करके तंग ना करें कि सर आप इसको बेचना चाहते हैं या फिर ऐसे सर बता रहे कि अगर आप कोई मुझसे नॉलेज लेना चाहते हैं तो मे, मेरे पास ही कॉल करें। तो इसका जो अब की बार की जो इसकी कटड़ी है मैं आप लोगों को वो भी दिखाना चाहूँगा। काफ़ी उम्दा नस्ल की कटड़ी है। सर आइए उस कटड़ी को और दिखाइए जो अब की ब्यात की जो इसकी कटड़ी है। दिखाइए।
ये है जी फीमेल काफ है इसके नीचे।
ये फीमेल काफ़ी कौन से बुल की सर?
पंचायती बुल।
पंचायती ही बुल की आप ये क्रॉस ये देख सकते हो। सर आप जो आपका जो पंचायती बुल है वो आप कहाँ से लेके आए थे, जो आपकी पंचायत है?
ये तो पता नहीं भाई सब कहाँ से लेते हैं।
अच्छा, पता नहीं है।
हाँ
ये आप देख सकते हो जो ग्रामीण जो क्षेत्र में अगर देखा जाए तो हमारे जो बुल्स होते हैं उसकी जो आप ये कटड़ी देख सकते हो। मैं कहूँ कि जो प्राइवेट बुल्स है उनको पीछे छोड़ दिया गया है।
ये दे, ये देखिए साहिल भाई, एक भी पूछ एक भी बड़ा वाइट नहीं है।
ये देख सकते हो जो मुर्रा के जो गुण है वो आप इसे देख सकते हो, एक भी बाल वाइट नहीं। और जो इसकी जो अडर क्वालिटी बनेगी मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा, ये आप देख सकते हो। जो थनों का स्पेस है ये आप देख सकते हो। ये थी दोस्तों आज की वीडियो हमारे संदीप भाई के पास। आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मिलते हैं किसी हाईटेक डेयरी फार्म पर, तब तक सभी पशुपालक भाइयों को मेरी तरफ से नमस्कार।